bihar में इन दिनों सियासी बवाल चरम पर है। CBI ने बुधवार को भर्ती घोटाले में bihar, दिल्ली, हरियाणा के गुरुग्राम समेत 25 ठिकानों पर छापेमारी की। CBI ने गुरुग्राम के एक मॉल पर भी रेड डाली है। दावा है कि इस मॉल के मालिक lalu yadav के बेटे और bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और उनके करीबी हैं। CBI ने जॉब के बदले जमीन मामले में कार्रवाई की है। केंद्रीय जांच एजेंसी CBI ने bihar में patna, कटिहार, मधुबनी कई ठिकानों पर छापेमारी की। CBI ने जिन जगहों पर छापेमारी की है उसमें rjd mlc sunil singh, पूर्व rjd mlc Subodh Roy, Rajya Sabha सांसद अशफाक करीम और फयाज अहमद के ठिकाने भी शामिल हैं। तो bihar में आरजेडी नेता यहां CBI की छापेमारी ऐसे वक्त पर हुई जो बुधवार को विधानसभा में फ्लोर टेस्ट हो रहा है। ऐसे में आरजेडी ने इसे बदले की कार्रवाई करार देते हुए केंद्र की सत्ताधारी बीजेपी पर निशाना साध दिया। अब भर्ती घोटाले में तीसरी बार छापेमारी है। आरोप है कि lalu yadav के रेल मंत्री रहते जॉब लगवाने के बदले में जमीन और प्लॉट लिए गए थे। CBI ने इसी मामले में जांच के बाद पिछले दिनों lalu yadav, Rabri Devi, मीसा यादव, हेमा यादव और कुछ ऐसे उम्मीदवारों पर केस दर्ज किया जिन्हें प्लॉट या प्रॉपर्टी के बदले जॉब दी गई। इसके बाद CBI ने मई में इस मामले में पहली बार lalu yadav से जुड़ी 17 जगहों पर छापेमारी की। CBI की यह कार्रवाई करीब 14 घंटे तक चली थी। ये छापे lalu yadav, उनकी पत्नी Rabri Devi, बेटी मीसा भारती के patna, गोपालगंज और दिल्ली स्थित जगहों पर छापेमारी की गई। जुलाई में CBI ने lalu yadav के पूर्व ओएसडी भोला यादव को गिरफ्तार किया था। इस दौरान CBI ने bihar के patna और दरभंगा में 4 ठिकानों पर छापेमारी। भोला यादव 2004 से 2009 तक lalu yadav के ओएसडी रहे। lalu yadav उस वक्त केंद्रीय रेल मंत्री थे। उसी समय रेलवे में भर्ती घोटाला हुआ था। आरोप है कि भोला यादव ही घोटाले का कथित सरगना है। वहीं bihar की पूर्व सीएम Rabri Devi ने कहा है कि nitish kumar के नेतृत्व में जब से सरकार बनी है ये लोग डर गए हैं। बीजेपी को छोड़कर सभी पार्टियां हमारे साथ हैं, हमारे पास बहुमत है। CBI ने हमें डराने के लिए कार्रवाई की, लेकिन हम डरेंगे नहीं। ये पहली बार नहीं हो रहा है। आरजेडी सांसद मनोज झा ने कहा कि bihar विधानसभा में फ्लोर टेस्ट है, इन्होंने डराने के लिए आज का दिन चुना है और ऐसी तमाम प्रक्रियाएं सामने आ रही हैं अलग अलग लोगों की। ये संगठन भाजपा के लिए काम करती है, ऐसा उनका आरोप है। वहीं बीजेपी इस पर पलटवार कर रही है, कह रही है कि बीजेपी किसी को लगाती नहीं और किसी को फंसाती नहीं। 1.5 साल पहले nitish kumar ने खुद ही शिकायत की थी जब biscomaun में करोड़ों रुपए पकड़े गए थे। तब bihar सरकार ने संज्ञान लिया था, क्योंकि तब रुपयों के साथ एक गाड़ी पकड़ी गई थी। अब इन सब की जो परिणति होती है वो हो रही है। तो ये सियासी ड्रामा bihar में आखिर कब तक चलेगा ये देखना होगा। लेकिन महागठबंधन ने जो bihar में अंगड़ाई ली है उसकी लड़ाई अब CBI और ed पर जाती हुई नजर आ रही है।